इस समय कोविट के टाइम पर अगर घर में कोई भी इंक्रेडियन नहीं है तो आप यह बना कर सब्ची तयार करिए कोई गेस्ट आए या कोई भी उसके सामने यह बना कर रखिए देखकर इंप्रेस हो जाएगा आपकी इस सब्ची को आनियन शालन देखिए हमारे घर में यह देखते हैं कि यह कैसे बनी है इतम कम इंक्रेडियन से बनका तयार हुआ यह अनियन शालन आप सबका स्वाब आता है हमारे यूट्यूब चैनल चाहाय में गाइस देखिए इस समय पर ऐसा है सिस्ट्यूशन ऐसी है कि कभी सब्जियां होती है कभी नहीं होती मगर करते हैं आपके घर में यह जो चीजें हम डालेंगे आज सब्जी में गिरेवाली सब्जी में सारी की सारी आपके घर में ही उपलब दोंगी और गाइस जैसे कोई जैस्ट आ जाता है चभी तो उसके सामने भी यह हम बना सकते हैं बहुत टेस्टी बहुत यम्मी देखिए यह एक टमाटर लिया हुआ है दो मिर्च लाल वाली है आप हरी डालें हरी डालें यह हमने एक इंच दड़क कर टुकड़ा है इसका हम बना लेंगे पेस्ट और यह देखिए प्याज जो हमने चार प्याज ले लिए हैं आप चाहे तो इसे समूचा भी रख सकते हैं ऐसे ही मैट करेंगे वह हम बाद में बताते जाएंगे कि कौन कौन से इंक्रीटेंट डालने हैं वैसे तो प्रिरस्ली जो बनता है उसमें खसकस पड़ता है और मुफली के दाने भी पड़ते हैं बट जरूरी नहीं है कि हमारे पास चीजें उपलब्द हो खसकस नारिल बूरा है मुफली के दाने यह जरूरी नहीं है कि सबके दे में उपलब दे ही हूं मुफली भी सकती है बट जरूरी नहीं है कि खसकस हो पिछले इसके बिना भी हम बना सकते हैं पोटल स्टाय अनियन साली चलिए बनाते हैं एग हमने 2-3 स्पून डाल दिया है इस सब्जी में डाल देंगे ठीक है कि यह थोड़ा सा देखने में लुप बढ़ी आएगी इसलिए और आप हम अपना यह पेस्ट डालेंगे और हलका सा बोन लेंगे इसलिए हमारा हो चुका है राज लवग थोड़ा सा टमाटे बून चुका है उसमें डालेंगे हम 1-5 टेबल स्पून ध यह दिल गएषा बोन चुका है तो यह देखिए एक स्पून है मारा जम कuirाड़ा एक बाटे-ई एक स्पून बगों बेशन डाले महाँ तो तेकर बेशन ही है वह वोड़ा सा बम रिखन में चोटे है तो अमारे बशके ने मैं तो तो बेशन, ने और जम विरादία ते लीग जब तक भूनेंगे घुन को तक तक भूनेंगे अब यह दिखेंगे वारे चाहिए जोड़ा सा नों को थोड़ा सा क्रीमी और एक्तन क्रीमी दिखने वाले दिखने के लिए हमें क्या करना है हमें ताजे दूद की मलाई ले लिए हैं जिसको हम 2 स्पून इसमें एड कर बूद्ध की पीम आपके सब्टी करने होता है क्योंकि दूद्ध सब्टी करने होता है और ये इसका टेक्स्च्चर क्रीमी भी करेगा उपर से थोड़ा सा स्वाधी खिल के आएगा अनियन सालन का तो इसको भी अच्छे से प्राइगा ये लेजे गाई समारा बून चुका है अच्छे से मसाला और ये थोड़ी से अमने रोस्टेट मूंपली अगर ले ली है जितका चीका नहीं है तो इस अच्छा है कलर दिखने में उनको भी डालके सी मिक्स कर लें और इसमें अब आट करेंगे हम अपना प्याज ये दिखिए धुला हुआ कटा हुआ प्याज है डाल कि इसी तरह से और भूलनेघे थोड़ा सा और देखि ऍरैसी जुई हमने बेषण का ये जो मसाला वनने बनाकर रखता तो यह आप किसी भी सब्जी में डालागें तो उसका बहुत टेस्ट बहुत साफ बहुताँ तेस्ट अब प्यास के साथ तो फ्राइ करेंगे फिर नम्मिक्ट तो यह देखिए एक आज पास जहां ओ गयाया एसका मुदलक कि हमारा मसाला अच्छे से बुन चुकार है तो यह देखे, अब हलों स्वा नमक, एड़ करेंगे इसमें ठीकिखे, अब इसमें हम आराम से यूज कर सकते हुआंचे हैं। और फोड़ा सा पानी और एड़ करेंगे यह देखिए एक कटोरी एक कटोरी एड़ क्या था यह अधिया हुआ है अपने साथ के अमसाथ जैसा हमें मुझा पसंद है तो आप अपने इसाब से इसको बनाएं अब इसको हम ऐसे पकने देंगे इसको बाद जब तक हमारा प्यास सॉफ्ट ना हो जा तब तक हम इसको पकाना है तो यह ढब कर हम पका लेंगे कि यह देखेगा इस हमारी बन चुकी है सब्ची पांच मिट में तम पड़िया फर्स्ट क्लास सब्ची बन कर तयार है और इसको आप हम आप देख सकते हैं ऐसे कट करके प्याज ऐसे देख लें अराम से कट हो जा रहा है तो यह हमारी सब्ची बन इसमें डालते हैं सब्ची में एक सा हो जाए उसके बार में हम सब्ची में रखते हैं तो यह देखें गाइस बन कर डेटी है हमारा अनियन सालन घर में कोई लिए गेस्ट आप इसके सामें बना कर लख दीजिए इसको बहुत टेस्टी लगने वाला है और देखें कितने कम इंक्रेडेंस से ब अनियन सालन जो कि आज के मारी यह रहे से पी अगर आपको पसंद आयो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शियर मिलते हैं नेक्स पे नेक्स वेस्टी के साथ थेंक यू